नमस्कार दोस्तों दोस्तों अगर फोटोग्राफी आपकी होबी है या फिर आप एक प्रोफिशनल फोटोग्राफर है या आप एक यूट्यूबर है और आप सोच रहे हैं एक मीड रेंज DSLR बाई करने की तो निकोन D5300 आपके लिए एक सही ओप्शन हो सकती है दोस्तों दो की ओनलाइन साइट्स पे अवेलेबल है अंडर बजर्ट सेग्मेंट रुपीज 35,000 के और करेंगे इसकी अन्बॉक्सिंग और बताएंगे आपको इसके बॉक्स कंटेंट के बारे में तो चली शूर करते हैं दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए ब्लोक संजीव टेक्निकल को और हिट कीजिए बैल आइकन को मेरे हर लेटेस्ट अप्लोड वीडियो की जानकारी आपके नोटिफिकेशन ड्रॉर में सबसे पहले पाने के लिए दोस्तों बॉक्स पैक के अंदर जो चैसरी इंक्लोडेट बताई गई है वह स्ट्रैप, रिचार्जेबल, लिथियुम आइन बैटरी, बैटरी चार्जर, यूएस्बी केबल, आडियो वीडियो केबल, सॉफ़फियर, सीडी रॉंग, यूजर मैनुवल और वरेंटी गार रीड राइट करने वाला मेमरी कार्ड, जो की आपको काम आएगा आपकी फोटोग्राफी को सेव करने में, दोस्तों ये बना है निकॉन के दवारा जापान में, और इसे इंपोर्ट किया गया है गुडगाओं के दवारा, और इसके साथ इसकी स्पेसिकेशन देगी है, प और चलिएए इसकी सील में ने ओपन कर दिया, अब इसके बॉक्स कंटेंट को खोल करके देख लेते हैं कि इसके साथ क्या-क्या आता है, जैसे ही हम इसकी बॉक्स को ओपन करते है, सबसे पहला कंटेंट जो हमें मिलता है, है कुछ डॉक्मेंटेशन, यह है वह कुछ वोक्स कंटेंट है इसका ये जोकि वीउफाइंडर का गवर है ये है वो विउफाइंडर कवर जो कि आपके वीउफाइंडर को स्क्रेचेस से बचाएगा नेक्स बॉक्स कंटेंट है निकुन का D5300 कैमरा का बोडी DSLR का बोडी ये ब्लैक कलर में है और काफी अच्छी वेल बीड के साथ आता है नेक्स बॉक्स कंटेंट है इसका लेंज जो की इसके साथ फ्री में आता है वो है 18mm 255mm की लेंज वाला निकुन का AFP Nikon 18-55mm 1-3.5-5.6 जी ये DX और VR के साथ आता है नेक्स बॉक्स कंटेंट है इसका audio video cable जो की एसिस्ट करेगा आपके multimedia content जो की आपने खीचा हो या save किया हो उसको TV के उपर live करने के लिए नेक्स बॉक्स कंटेंट है Nikon की rechargeable lithium oil battery pack जो की 7.2V और 1230mAh के साथ आता है नेक्स कंटेंट है battery charger MH24 जिसके अंदर इस battery को आप charge कर सकेंगे और यह Indian socket के साथ आता है और finally इसके साथ मिलती है USB cable जो की इसके data को transfer करने के काम आएगी आपके lapi के अंदर तो दोस्तों यह है इसका lens और DSLR camera की body इन दोनों को हम जैसे ही mount करने की कोशिश करते है तो यहां पर ध्यान आपको यह रखना है कि यह point white color का इधर है यह white color के point के सामने आना चाहिए जैसे यह बल्कुल सामने आता है इसको आपको anti-clockwise press करके anti-clockwise गुमा देना है और आपको एक click के sound सुनेगी जैसे ही आपको sound सुनेगी तब यह mount हो जाएगा आपका lens इसके उपर तो दोस्तों यह हम click कर रहे हैं कुछ samples photo ताकि आपको दिखा सकें कि इसकी clarity कैसी है यह देखिए आप काफी अच्छी clarity दे रहा है यह और अभी हमने इसको auto mode पे लगा रखा है फिलाल हम इसकी कोई भी lens की option का इस्तमाल नहीं कर रहे है manual option दोस्तों यह इस strap के साथ आता है ज Nikon ने इसके साथ provide किया है यह pack जिसके अंदर आप इसको रख सकते हैं यहाँ पे आप इसका lens डाल सकते हैं यहाँ पे इसकी body डाल सकते हैं और कुछ accessories या card वगएरा या cables वगएरा का इस्तमाल यहाँ पे आप रखने के लिए कर सकते हैं दोस्तों आशा करता हूँ आपको य इन-mean functions और photography के tricks Nikon D5300 DSL का best buy link मैं आपको description में दे दूँगा आप वहाँ से जाकर के directly इसको buy कर सकेंगे और हमारे चैनल को भी कुछ support हो जाएगी आशा करता हूँ आपको ये Nikon D5300 का unboxing and first hands-on review पसंद आया होगा इस वीडियो को like भी कर दियो और share भी और ब्लॉक संजीव technical को subscribe करना ना भूलें क्योंकि मैं इस तना के interesting topic पे वीडियो आपके लिए लेके आता ही रता हूँ दोस्तों ब्लॉक संजीव technical देखने के लिए आपका दनेवाद आपका दिन शुप रहे जैहिन दोस्तों